हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं सारे? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई मैंगो शेक की रेसिपी, जो कि मैं आपके लिए बनाऊंगी अभी। तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो गाइस, मेरी मम्मी आ गई थी, इसलिए मेरी हंसी निकल गई। तो ये है एक आम, ये देखिए, पता नहीं कौन सा आम है, मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं। अभी मैं इसको छीलूँगी और इसको स्लाइसेस में काटूँगी, तो मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मैंने कर लिया है मैंगो को पील और अभी मैं इसको छोटे छोटे स्लाइसेस में काटूँगी, तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये काट लिए मैंने मैंगो के पीसेस। अभी मैं इसको डालूँगी ग्राइंडर जार में। मैं आपको बताती हूँ और साथ में क्या क्या डलेगा वो भी बताती हूँ। मैंगो के स्लाइसेस मैंने डाल दिए ग्राइंडर जार में। अभी मैं डालूँगी इसमें चार बादाम लिए हैं, वो डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। इसमें मैं डालूँगी थोड़ी सी चीनी। ये मैंने लगभग चार से पाँच टीस्पून चम्मच, मतलब टीस्पून जो है वो लिए हैं मैंने चीनी के। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बिल्कुल चिल्ड पानी है, ठंडा पानी, एक गिलास, मतलब एक ये छोटा सा गिलास है, ये डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। अभी मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। ये देखिए, बिल्कुल ब्लेंड हो चुका है ये। अभी मैं इसमें डालूँगी दूध, बिल्कुल ठंडा दूध है, घर का दूध है, हमारी गाय का दूध है, बहुत ही हेल्दी होता है। तो वो मैं डालूँगी, मैं कितने क्वांटिटी डालती हूँ मैं वो बता देती हूँ। जिस गिलास से मैंने पानी डाला था वही गिलास एक मैं डाल रही हूँ। बिल्कुल ठंडा दूध है, फ्रिज में रखा हुआ था, यही डाल रही हूँ मैं इसमें। मेरा मैंगो शेक बिल्कुल बन के रेडी है। अभी मैं इसको सर्व कर देती हूँ। मैंने दूध डालने के बाद भी इसको ब्लेंड किए हैं, उसके बाद अभी सर्व करने के लिए रेडी है, तो मैं इसको सर्व कर देती हूँ। तो रेडी है मेरा मैंगो शेक बन के तैयार है और मैंने ये गिलास में डाल दिया है, सर्व कर दिया है इसको। और ऊपर से दो तीन दाने किशमिश के डाल दिए हैं। बादाम मैंने पहले ही डाल दिए थे जो कि इसमें बिल्कुल मिक्स हो गए हैं। तो ये है मेरा मैंगो शेक। आप भी अपने घर में बनाइए और गर्मियों का लुत्फ़ उठाइए। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार है और बहुत ही इजी रहता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो अब नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।